हेलो दोस्तों, Tanuja Boutique यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे सभी नए video पाने के लिए इस तरह से दिखाई दे रहे सब्सक्राइब को टच करिए और बेल आइकन को भी प्रेस करिए और video अच्छा लगे तो लाइक करिए।
दोस्तों, Tanuja Boutique यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपको इस video में रेडीमेड फ्रॉक, कुर्ती या ब्लाउज़ में आस्तीन लगाने का तरीका बताऊंगा और इस video में आपको डबल लेयर अम्ब्रेला बनाना भी बताऊंगा। बस आप लास्ट तक इस video में बने रहें। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये फ्रॉक ली है रेडीमेड। दोस्तों, फ्रॉक हो, अम्ब्रेला हो या ब्लाउज़ हो, सब में इस तरह से आप आसानी से स्लीव लगा सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम इसका आर्म होल देखेंगे। ये यहाँ पर आठ इंच पर आ रहा है। इस तरह से हम इसको नापेंगे। उसके बाद में यहाँ पर मैंने नेट का इस्तेमाल किया है। मैं यहाँ पर दोनों आस्तीन एक साथ कटिंग कर रहा हूँ। यहाँ पर हमें इस तरह से डबल फोल्ड करना है। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम शोल्डर से जो कोहनी तक का हिस्सा है हम उसकी कटिंग करेंगे। मैंने यहाँ पर बारह इंच लिया है और यहाँ पर हम तीन इंच कम यानी नौ इंच पर एक निशान लगाएंगे। और यहाँ पर जो मैंने आर्म होल पर आपने देखा था आठ इंच पर मैंने निशान लगाया था, आठ इंच ही हमें यहाँ पर लगाना है। और यहाँ पर हम जो गोलाई देंगे यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पर देंगे, यानी ग्यारह इंच हो जाएगा। और इस तरह से हम सीधी लाइन खींच लेंगे। और ये मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन का खींचा हुआ है। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर निशान नहीं दिख रहा है चाक का, लेकिन ये नेट की वजह से नहीं दिख रहा है। इस तरह से हम गोलाई में थोड़ा शेप देंगे। दोस्तों, हमें इस आस्तीन की जो लंबाई है वो थ्री फोर यानी सोलह इंच रखना है तैयार। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम यहाँ पर दो लेयर में बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो इंच बढ़ा के यानी अट्ठारह इंच पर पूरा लिया है। तो यहाँ पर छः इंच की और एक साढ़े सात इंच की दो लेयर की हमें कटिंग करना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं छोटी वाली लेयर यानी छः इंच पर एक लेयर की कटिंग करूँगा। और ये जो आपको मैं तरीका बताने जा रहा हूँ दोस्तों, ये कम कपड़े में काफ़ी अच्छा घेर आएगा। इसमें इसमें कटने का भी दो तरीके होते हैं, लेकिन मैं आपको इस तरीके से बता रहा हूँ ताकि इसमें काफ़ी अच्छा घेर आए। यहाँ पर मैंने दस इंच तक फोल्ड किया है डबल। दोस्तों, आपको इसी तरह से बिछाना है, बाहर की ओर ओपन हिस्सा है, अंदर की ओर क्लोज। और ये जो आस्तीन का हमने गोलाई ली थी साढ़े छः इंच पर है, एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ है। और यहाँ पर हम इसको इस तरह से रखेंगे। यहाँ पर आपको दोस्तों एक बात का ध्यान रखना है कि यहाँ पर जितना आ रहा है उतना ही पूरे में गोलाई में चार इंच पर लेना है, क्योंकि इसमें कुछ व्यूवर्स ये गलती करते हैं तो उसकी वजह से यहाँ पर सही से गोलाई में नहीं आता है, गड्ढा पड़ जाता है। ये इस तरह से हम निशान लगाएंगे और ये जो गोलाई लिया है हमने साढ़े छः इंच पर आना चाहिए। और जो पहली लेयर है दोस्तों यहाँ पर छः इंच पर आएगी, ये इस तरह से।
इस तरह से मैंने छः इंच पर पूरी लेयर का निशान लगा दिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। दोस्तों, मेरे चैनल पे आपको बिल्कुल ही आसान तरीका बताया जाएगा। आप इसी तरह के और भी video है, आप मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। अगर आप इस पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि नए video आप तक पहुंचते रहें। ये दोस्तों इस तरह से आप देखिएगा, इसमें हमें एक साइड से इसकी कटिंग करना होती है, यानी एक साइड से हमें पूरा हिस्सा पैक रहेगा, दूसरे हिस्से से हम कटिंग कर लेंगे। उसके बाद में जो बाकी बचा हुआ कपड़ा है इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे और इसको इसी तरह से ही बिछाना है जिस तरह से हमने पहली लेयर के लिए बिछाया था। इसको थोड़ा सा हम बढ़ा के बिछाएंगे और इसको भी ऐसे ही रखना है, सेम उसी तरीके से। और इसमें भी ऐसे ही ध्यान रखना है आपको कि जो ये गोलाई है यहाँ पर भी इतना ही आना चाहिए, जैसे यहाँ पर जो चार इंच आ रहा है उसी तरीके से ही गोलाई में चार इंच पर आना चाहिए। इसके बाद में हमें ये जो लेयर है ये हमें डेढ़ इंच बढ़ाकर कटिंग करना है, यानी जो वो छः इंच थी यहाँ पर साढ़े सात इंच पर हम कटिंग करेंगे। यानी जो लेयर का जो फासला रहता है वो डेढ़ इंच में हमें रखना होता है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये video अच्छा लगता हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करते जाइएगा। इसमें भी एक साइड से हमें इसको पूरे को पैक रखना है, दूसरे साइड से हमें इसकी कटिंग कर लेना है। दोस्तों, आप चाहें तो इसकी जो घेर है, गोलाई है, इसमें आप पिको भी करवा सकते हैं या सिलाई भी लगा सकते हैं। अब हम यहाँ पर हाफ आस्तीन अंदर की कटिंग करेंगे। मैंने इसमें पाँच इंच आस्तीन ली है, आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी रख सकते हैं। वैसे पाँच इंच तक ठीक रहती है दोस्तों। अब हम इसकी stitching करते हैं। मैंने इसमें पिको करवा लिया था। अब हमें इसको इस तरह से रखना है, आप देखिएगा दोनों हिस्से बराबर रखना है और इसमें हम सिलाई लगाएंगे।
इसके बाद में हमें इसमें हाफ आस्तीन ज्वाइन करना है, तो हाफ आस्तीन में पहले हम एक सिलाई लगा लेंगे। मैं आपको एक आस्तीन बनाकर बताऊंगा, इसी तरह से हम आपको दूसरी आस्तीन बना लेना है। इसको हमें ऊपर इस तरह से रखना है और यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे। अब हमें डबल लेयर जो हमने बनाई थी उसको इसके अंदर ज्वाइन करना है। आप देखिएगा, इसको हमें इस तरह से रखना है। ये जो छोटी वाली लेयर है उसको नीचे रखना है, बड़ी लेयर ऊपर रखना है, ये इस तरह से। और अब हमें यहाँ पर एक सिलाई लगा लेना है। इसी तरह से हमें दूसरी स्लीव बना लेना है। मैंने यहाँ पर दोनों स्लीव बना ली है। दोस्तों आप चाहे तो यहाँ पर एक सिलाई लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर आप देखिएगा इस तरह से हमें रखना है और इसमें हमें एक गोलाई में एक गड्ढा देना है। ये जो हिस्सा है फ्रंट हिस्से में आता है, ये वाला, ये ज़रूरी देना होता है। तो मैंने यहाँ पर एक निशान लगा लिया है जिसको हम फ्रंट वाले हिस्से में लगाएंगे। इसका लगाने का तरीका बहुत ही आसान है दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहले जो हमारे पास में बना हुआ है Ready Made Kurti हो या फ्राक हो या ब्लाउज हो, सबसे पहले हम इसकी सिलाई निकाल लेंगे। तीन चार इंच तक हम सिलाई निकालेंगे। ये इस तरह से हमने इसको निकाल लिया है। अब हमें जो ये वाली आस्तीन है हमें बीच सेंटर करना है और एक कट लगा लेना है। इसके बाद में हमें जो इसकी स्लीव है उसको इस तरह से रखना है। नीचे की ओर देखिएगा आप, उल्टा हिस्सा है, ऊपर की ओर सीधा है और इसको भी सीधा रखना है हमें। और ये बीच वाला जो सेंटर है हम यहाँ पर सबसे पहले एक निशान लगा लेते हैं ताकि दोनों बीच वाले सेंटर आपस में मिल जाए। इसको हमें इस तरह से रखना है। दोस्तों हमें इस तरह से लगाने का कारण एक ये भी है कि जो इनके अंदर पाइपिंग वगैरह आती है वो इसी तरह से दिखाई दे ताकि वो अच्छी लगती है बाहर की ओर, ज़्यादा आपको कुछ खोलना नहीं पड़ेगा, इस वजह से हम इस तरह से लगाएंगे। ये दोस्तों इस तरह से हमने सिलाई लगा ली है। अब इसको हम उल्टा करेंगे।
उल्टा करने के बाद यहाँ से हम जिस तरह से हम बाकी सूटों में सिलाई लगाते हैं उसी तरह से सिलाई लगा लेंगे। दोस्तों आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करते जाइएगा और कुछ कमी लगी तो कमेंट्स में बताइएगा। और अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि नए video आप तक पहुंचते रहें। देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल अम्ब्रेला स्लीव बनकर तैयार हो गई है, जिसमें आपने डबल लेयर में बनाना यहाँ पर देखा है।